Hi everyone, welcome to my channel Saanvi And Mumma's World. तो आज की इस वीडियो में मैं हिंदी सब्जेक्ट के बारे में बताऊंगी यूकेजी क्लास के कि किस तरीके से हमें उनको स्टार्ट कराना है। तो सबसे पहले हमें उनको रिवीजन ही करानी है जो वो एलकेजी क्लास से पढ़कर आए हैं, स्वर एंड व्यंजन मीन्स हिंदी वर्णमाला। तो सबसे पहले हमें उन्हें वो ही रिवीजन करानी है। तो मैं यहाँ पर आपको लिख कर दिखाती हूँ। सबसे पहले मैं आपको लिख के दिखाऊंगी स्वर। स्वर है अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, री, ए, ऐ, ओ, औ, अंग, अह। तो ये हो गए हमारे स्वर। तो हमें सबसे पहले बच्चों को ये रिवीजन कराना है, बट एलकेजी क्लास में बच्चों को सिर्फ यही पढ़ाया जाता है वर्णमाला। तो जब हम यूकेजी में बच्चे आते हैं तो हमें उन्हें बताना चाहिए कि जो अ से अनार, आ से आम, ई से इमली, ये जो होते हैं ये सारे स्वर कहलाए जाते हैं। तो इसलिए उनके टॉपिक में ऊपर लिखा जाए, मेंशन करें कि स्वर, ताकि बच्चों को पता लगे कि ये जो हमने अ से अनार, आ से आम ये सब पढ़े थे, ये स्वर कहलाते हैं। जब ये चीज़ हो जाए उसके बाद हम आएंगे व्यंजन पर। तो इसी तरीके से जैसा मैंने बताया कि एलकेजी क्लास में बच्चे स्वर व्यंजन से नहीं पहचानते इनको, उन्हें सिर्फ वर्णमाला पता होती है। तो यूकेजी में हमें उन्हें बताना है कि ये स्वर हैं और ये व्यंजन है। तो सबसे पहले हमें ऊपर हेडिंग लिखनी है व्यंजन, उसके बाद हम सारे व्यंजन लिखेंगे क, ख, ग, घ, ण, च, छ, ज, झ, य, ट, ठ, ड, ढ, ण, त, थ, द, ध, न, प, फ, ब, भ, म, य, र, ल, व, श, श, स, ह, क्ष, त्र, ज्ञ। तो ये सभी होते हैं व्यंजन और अ, आ ये होते हैं स्वर। तो हमें यूकेजी क्लास में जब हम इसे रिवीजन कराएंगे तो साथ के साथ हमें उन्हें ये भी बताना है कि ये स्वर कहलाते हैं और ये व्यंजन कहलाते हैं। जब हम बच्चों को ये पढ़ाएंगे तो हम उनको वर्ड्स के साथ पढ़ाएं, लाइक अ से अनार, आ से आम, इ से इमली, ई से ईख, उ से उल्लू, ऊ से ऊन, री से ऋषि, ए से एड़ी, ऐ से ऐनक, ओ से ओखली, औ से औरत, अंग से अंगूर, अह खाली। उसके बाद व्यंजन पढ़ाएं, से क से कबूतर, ख से खरगोश, ग से गमला, घ से घड़ा, ण खाली, च से चम्मच, छ से छतरी, ज से जहाज, झ से झंडा, य खाली, ट से टमाटर, ठ से ठठेरा, ड से डमरू, ढ से ढक्कन, ण खाली, त से तरबूज, थ से थर्मस, द से दवात, ध से धनुष, न से नल, प से पतंग, फ से फल, ब से बत्तख, भ से भालू, म से मछली, य से यज्ञ, र से रथ, ल से लट्टू, व से वक, श से शलगम, श से षटकोण, स से सपेरा, ह से हल, श से क्षत्रिय, त्र से त्रिशूल, ज्ञ से ज्ञानी। तो इस तरीके से हमने स्वर और व्यंजन बच्चों को पढ़ाने हैं। तो I hope आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। आज के लिए इतना ही काफ़ी है। वापस से कल की वीडियो में कुछ और लेकर आएंगे कि हमें आगे कैसे सिलेबस को बढ़ाना है। तो thank you so much. Please अगर मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.